हेलो फ्रेंड्स वैदे मॉम चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही डिफरेंट स्टाइल का डिज़र्ट, जिसका नाम है Sewai rabdi. और मैंने इसको एक बहुत ही अलग अंदाज में सर्व किया है। इनको एक मैंने ग्लासेस में सर्व किया है और जल्दी से हम देख लेते हैं इनकी आसान सी रेसिपी। सबसे पहले रबड़ी बनाने के लिए मैंने एक हैवी बॉटम कढ़ाई ले ली है, जिसमें डाल दूँगी मैं थोड़ा सा पानी, जिससे हमारा दूध नीचे लगेगा नहीं। अब हम इसमें डाल देंगे लगभग 600 हंड्रेड ऑफ़ मिल्क और इस दूध को बॉईल कर लेंगे। और मैंने इस दूध में से थोड़ा सा दूध को बचा लिया है और इस दूध को अब हम बॉईल होने देंगे। जो दूध हमने बचाया था ना, उसको मैंने एक कटोरी में डाल लिया है, जिसमें मैं डाल दूँगी लगभग two tablespoonful of corn starch. और अब हम इसमें डाल देंगे one third cup of milk powder और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल भी लम्प फ्री मिक्सचर होना चाहिए इसको, लम्प्स इसमें बिल्कुल नहीं होने चाहिए। इसीलिए मैं डायरेक्ट इसको मिल्क में नहीं घोल रही थी, जो हमारा सारा मिल्क है उसमें नहीं घोला और इसको मैं अलग से घोल रही हूँ। देखिए हमारा लम्प फ्री मिक्सचर बन करके बिल्कुल तैयार है। ऐसी ही स्लरी चाहिए। अब हम इसको दूध में कर लेंगे मिक्स। देखिए दूध हमारा अच्छी तरह से खौल रहा है। अब हम ये जो स्लरी बनाई है इसको हम दूध में धीरे धीरे डालेंगे और दूसरे हाथ से लगातार इसको चलाते रहेंगे। एक साथ नहीं डालिएगा, एक साथ डालेंगे तो इसमें लम्प पड़ने के चांसेस रहते हैं। धीरे धीरे डालिए और मिलाते रहिए। अब हम सारा मिक्सचर डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। और आप देखेंगे डालते ही ये दूध कैसे गाढ़ा होने लग जाएगा। अब हमें दूध को लगभग तीन से चार मिनट तक और पकाना है, जिससे कि कॉर्न स्टार्च का कच्चापन निकल जाए और दूध हमारा अच्छे से गाढ़ा हो जाए। अब मैं इसमें डाल दूँगी one third cup of sugar. आप शुगर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। अब हम इसको शुगर के मेल्ट होने तक दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। दूध हमारा अच्छा गाढ़ा हो चुका था, पर जब शुगर डालने से दूध क्या होता है, थोड़ा पतला हो जाता है। अब हमने उसे तीन चार मिनट पकाया। अब ये देखिए किस तरह से दूध गाढ़ा हो चुका है और ये स्पून को अच्छे से कोट कर रहा है। हमें इसी कंसिस्टेंसी का ही ये रबड़ी या फिर बैटर चाहिए।
अब एक दूसरे पैन को मैंने गैस पर रख लिया है, जिसमें डाल दूँगी वन टीस्पून फुल ऑफ देसी घी और घी को होने देंगे हम मेल्ट। घी जैसे ही मेल्ट हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे रफली क्रश्ड काजू और बादाम। आप अपनी चॉइस का कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। और इसको हम बिल्कुल लो फ्लेम पर हिलाते हुए पकाएंगे जब तक कि ये अच्छे ब्राउनिश ना हो जाए। इसे ब्राउन करने में लगभग दो मिनट ही लगता है, पर आप इसको कॉन्टीन्यूस हिलाते रहें, नहीं तो ड्राई फ्रूट्स आपके जल सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स अब हमारे देखिए अच्छे से भुन चुके हैं, हल्के गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसको वापस उसी प्लेट में निकाल लेंगे। पर जो घी है उसको हमें इसी पैन में पड़े रहने देना है, सिर्फ हमें ड्राई फ्रूट्स को ही निकाल लेना है इसमें से। इसी पैन में हम डाल लेंगे ये बारीक वाली सेवई, जिसको मैंने हाथ से अच्छे से क्रश कर लिया है और छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। और अब हम इसको लो फ्लेम पर ही हिलाते हुए भून लेंगे। हमें इसको लगभग दो से तीन मिनट तक ही भूनना है। दो से तीन मिनट में ये बहुत ही ईजिली भुन जाती हैं। अगर कोई स्टैंड रह जाए तो आप हाथ से उसको तोड़ भी सकते हैं। अच्छे से हम इसको भूनेंगे, जिसमें, जिससे कि इसमें एक अच्छी सी घी की सौंधी सौंधी महक आना शुरू हो जाएगी। और हमें इसको थोड़ा सा ब्राउन करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है हमें इसको, सिर्फ थोड़ा सा ही हमें इसे ब्राउन कर लेना है। देखिए सेवई हमारी अच्छे से भुन चुकी है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है। अब इसमें डालूंगी मैं one fourth cup of milk powder और इसमें डाला है मैंने two tablespoon full of powdered sugar. और इसको हम एक से दो मिनट तक मिक्स करते हुए फिर से पका लेंगे, जिससे कि इसमें सेवइयाँ, सेवइयों में अच्छे से मीठा और मिल्क पाउडर बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा। हमें इसको लगातार चलाने रहना है। जो छोटे-छोटे लम्ब्स दिखाई दे रहे हैं ना, ये सब अपने आप गायब हो जाएंगे। आपको बस इसको चलाते रहना है लगातार। ये देखिए सेवई अच्छे से शुगर में मिक्स हो चुकी हैं। हमने इसीलिए यहाँ पर पाउडर शुगर का यूज़ किया था, ना कि रेगुलर शुगर, क्योंकि जो पाउडर शुगर होती है ना, वो बारीक सेवइयों में अच्छे से मिक्स हो जाती है।
और ये मिक्सचर हमारा बिल्कुल तैयार है और गैस को कर देते हैं अब हम स्विच ऑफ। एक कटोरी में मैंने लगभग two tablespoon full of mix fruit jam ले लिया है, जिसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा ल्यूकवार्म वाटर। लगभग two tablespoon full of lukewarm water डाल रही हूँ मैं इसमें। और इस जैम को अच्छे से कर लेंगे इस वाटर में हम मिक्स। हल्के हल्के हाथों से दबाएंगे ना तो अपने आप ही थोड़ी देर में ये डाइल्यूट होना शुरू हो जाता है। बहुत ही ईजिली डाइल्यूट हो जाता है ये। हार्डली डाइल्यूट होने में इसको वन मिनट ही लगते हैं। हमें सिर्फ एक लम्प फ्री सा मिक्सचर तैयार करना है। ये देखिए हमारा जैम का बिल्कुल लम्प फ्री मिक्सचर बन करके बिल्कुल तैयार है। हमें इसी कंसिस्टेंसी का ही, पोरिंग कंसिस्टेंसी का ही चाहिए मिक्सचर। आइए कर लेते हैं अपनी डिश की असेंबलिंग। इस डेजर्ट को सर्व करने के लिए मैंने ले लिया है ग्लास, और ग्लास को लेकर मैं सबसे पहले इसमें डालूंगी ये सेवई वाला मिक्सचर। लगभग दो बड़े चम्मच हमें ये सेवई का मिक्सचर डालना है। आप अपने अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। अब हम सभी चीज़ों से इसमें करेंगे लेयरिंग। सबसे पहली लेयर होगी सेवई की, फिर अब हम इसमें डाल देते हैं ये जो रबड़ी वाला मिक्सचर बनाया था ना हमने मिल्क का, ये देखिए लगभग दो टेबल स्पून फुल ही हम ये डाल देंगे रबड़ी वाला मिक्सचर। और अब हम इसमें डालेंगे ये जैम वाला मिक्सचर। जैम वाला मिक्सचर आपको बहुत ही थोड़ा डालना है क्योंकि रबड़ी भी बहुत मीठी है और हमारी सेवइयाँ भी ऑलरेडी मीठी हैं, और जैम उसमें डालेंगे तो वो बहुत ज़्यादा मीठा हो जाएगा। इसीलिए आपको जैम का मिक्सचर थोड़ा ही डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। ये देखिए मैं कैसे किनारों पर फैलाते हुए डाल रही हूँ। अब फिर से एक और लेयर लगाएंगे हम सेवई की। आपको बिल्कुल भी प्रेस नहीं करना है, सिर्फ इसको स्प्रेड करना है। अब फिर से हम इसमें डालेंगे रबड़ी का मिक्सचर। मैंने रबड़ी को बिल्कुल कलरलेस ही रखा है। आप चाहें तो इसमें येलो कलर अगर डालना चाहें या फिर केसर डालना चाहें तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। मैंने वाइट इसलिए रखा क्योंकि ये जैम के साथ बहुत ही ब्यूटीफुल नज़र आता है कलर, इसलिए। बस ऊपर हम थोड़ा सा जैम डालेंगे और गार्निश करेंगे फ्राइड ड्राई फ्रूट के साथ। और ये देखिए हमारा ब्यूटीफुल सा डेजर्ट बन करके बिल्कुल तैयार है।
इसी तरह मैं सभी ग्लासेस में सर्व कर लूँगी। ये देखिए, सभी ग्लासेस फिल हो चुके हैं। अब मैं इसको टू आवर्स के लिए फ्रिज में रख दूँगी, जिससे कि डिज़र्ट हमारा सेट हो जाएगा। आप भी बनाइए, खाइए, इंजॉय कीजिए और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.